सातुड़ी तीज या कजली तीज का व्रत विवाहित महिलाएं पति की लंबी उम्र के लिए रखती हैं, जबकि कुंवारी कन्याओं को इस व्रत को रखने से अच्छे वर का आशीर्वाद मिलता है। कजरी तीज हरियाली तीज या छोटी तीज के पंद्रह दिन बाद मनाया जाता है। कजली तीज का पर्व रक्षाबंधन के तीन दिन बाद यानी भाद्रपद कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि को किया जाता है। इस व्रत को सातुड़ी तीज, बड़ी तीज, कजली तीज और भादो तीज आदि नामों से भी जाना जाता है। सातुड़ी तीज से एक दिन पहले सिंजारा मनाया जाता है। कजली तीज के एक दिन पहले यानी सिंजारे वाले दिन सिर धोकर हाथ पांव में मेहंदी लगानी चाहिए। सातुड़ी तीज से पहले कोई शुभ दिन देखकर सवा किलो या सवा पाव चने या गेहूं को सेक कर उसमें घी और बूरा मिलाकर सत्तू के पिंड के रूप में जमा लेते हैं। सत्तू यानी सातु को सूखे मेवे से सजाकर सुपारी पर मौली लपेटकर बीच में रख देते हैं। नीमड़ी माता की पूजा के लिए छोटा लड्डू बनाना चाहिए। कल्पने या बायने के लिए सवा पाव का लड्डू बनाना चाहिए। सत्तू आप अपनी सामर्थ्य के अनुसार कम या ज़्यादा मात्रा में और कई तरह से बना सकते हैं, जैसे चावल, चना, गेहूं या जौ आदि का। सातुड़ी तीज व्रत की पूजन सामग्री: एक छोटा सत्तू का लड्डू, नीमड़ी की डाली, दीपक, फल, खीरा, नींबू, कच्चा दूध मिला हुआ जल, वस्त्र, नीमड़ी माता के लिए पूजा की थाली, जल का कलश, गाय का गोबर या मिट्टी, आंकड़े के पत्ते या घी आदि। अब जाने सातुड़ी तीज पूजा की तैयारी और पूजा विधि के बारे में। मिट्टी या गाय के गोबर से दीवार के सहारे एक छोटा तालाब बनाकर नीम के वृक्ष की टहनी, जिसे नीमड़ी कहते हैं, उसे रोप दिया जाता है। तालाब में कच्चा दूध मिला हुआ जल भर देते हैं। किनारे पर एक दीपक जलाकर रख दिया जाता है। सातुड़ी तीज या कजली तीज के दिन व्रत रखा जाता है और शाम के समय महिलाएं सोलह श्रृंगार करके तीज माता और निमड़ी माता का पूजन करती हैं। सबसे पहले नीमड़ी माता को जल के छींटे देकर फिर रोली से तिलक करें, अक्षत चढ़ाएं, रोली, मेहंदी और काजल की सोलह सोलह बिंदियां अपनी अनामिका उंगली से तालाब की पाल पर लगाएं। निमड़ी माता के रोली, मौली, मेहंदी, काजल और वस्त्र अर्पित करें। इसके बाद निमड़ी माता को फल और दक्षिणा चढ़ाएं। फिर तालाब में दीपक की रोशनी में नींबू, खीरा, कुसुमल यानी ओढ़नी, नीमड़ी की पत्ती, दीपक की लौ, सत्तू का लड्डू, सोना, चांदी, पैसा आदि वस्तुओं की प्रतिबिंब या छाया देखते हैं और दिखाई देने पर इस प्रकार बोलना चाहिए, तलाई में नींबू दिखे, दिखे जैसा ही टूटे। इसी तरह आपके पास जो जो सामग्री है उन्हें आप दीपक की लौ में देखते हुए उनका नाम बोलें। विधि पूर्वक पूजा करने के बाद तीज माता की और गणेश जी की कहानी सुननी चाहिए।
फिर रात में चंद्रोदय होने पर चंद्रमा को जल के छींटे देकर जिमाएं। कहानी सुना हुआ सत्तू और गेहूं के दाने हाथ में लेकर चंद्र देवता को अर्घ देना चाहिए। अर्घ देते समय बोलना चाहिए, सोना को साकल्यो गज मोतिया को हार, भाद्रपद कृष्ण तृतीया के चंद्रमा के अर्घ देते जीवे मारो वीर भरतार। चांदी के रुपए से पिंडा पसवाएं, जिसे पिंडा पासना कहते हैं। सत्तू पर वस्त्र और रुपए रखकर बायना या कल्पना निकालकर सासू जी को उनके पैर छूकर फिर दे देना चाहिए। कजली तीज व्रत का उद्यापन उजमन शादी के बाद किया जाता है। इस व्रत के उद्यापन की सारी सामग्री मायके से आती है। चार बड़े पिंडे बनाए जाते हैं, एक सासू जी का, एक पति का, एक गणेश जी का, एक खुद का, और तेरह छोटे कुल सत्रह सत्तू के पिंडे बनाकर मौली और सुपारी लगा दी जाती है। पिंडे प्लेट या टिफिन में रखकर टिक्की कर दें, यानी उन पर बिंदिया लगा दें। एक पिंडा सासू जी को एक थाल में रखकर सुहाग की सामग्री के साथ देना चाहिए। सुहागिनों को संकल्प छोड़कर सत्तू के पिंड, ब्लाउज पीस और रुपए रखकर देना चाहिए। अब सुने सातुड़ी तीज के दिन सुनी जाने वाली पौराणिक कथाएं, जिनके बिना ये व्रत अधूरा रहता है। किसी नगर में एक सेठ और सेठानी रहते थे। उनके पास बहुत सारी धन संपत्ति थी, किंतु उनकी कोई संतान नहीं थी। भादो मास में सातुड़ी तीज माता का व्रत आया। सेठानी ने पूजा करके तीज माता से प्रार्थना की और कहा, हे निमड़ी माता, हे तीज माता, अगर मेरे नवे महीने पुत्र हो जाएगा तो मैं आपको सवा मन का सत्तू चढ़ाऊंगी। तीज माता की कृपा से नवे महीने सेठानी ने एक पुत्र को जन्म दिया, लेकिन सेठानी निमड़ी माता को सत्तू चढ़ाना भूल गई। सेठानी के सात बेटे हो गए, लेकिन सेठानी ने तीज माता को अब तक सत्तू नहीं चढ़ाया। पहला बेटा विवाह लायक हो गया। लड़के का विवाह हुआ। विवाह की रात ही अर्धरात्रि को लड़के को सांप ने डस लिया और उसी समय उसकी मृत्यु हो गई। दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें और छठे पुत्र की भी विवाह की रात को ही सांप के डसने से मृत्यु हो गई। सातवें बेटे की सगाई होने लगी, तब सेठ सेठानी ने मना कर दिया। गांव वालों के बहुत समझाने पर सेठ सेठानी शादी के लिए तैयार हो गए। तब सेठानी ने कहा, इसकी सगाई बहुत दूर करना। सेठ जी सगाई करने के लिए घर से चले और चलते चलते बहुत दूर एक गांव में आ गए। वहां कुछ लड़कियां खेल खेल रही थी और मिट्टी के घर बना रही थी। सबने अपने अपने घर तोड़ दिए, लेकिन एक लड़की ने कहा, मैं तो अपना घर नहीं तोड़ूंगी। सेठ वहां खड़े खड़े ये सब देख रहा था। उसने सोचा कि ये लड़की तो बहुत समझदार है, ये मेरे लड़के के लिए ठीक रहेगी। लड़की खेल कर जब अपने घर जाने लगी तब सेठ भी उसके पीछे पीछे उसके घर चला गया। लड़की के माता पिता से मिलकर अपने लड़के की उससे सगाई कर दी और विवाह का मुहूर्त भी निकाल लिया। अब घर आकर वह अपने लड़के के विवाह की तैयारी करने लगा।
सेठ परिवार और गांव वालों के साथ बारात लेकर गया और सातवें बेटे का भी विवाह हो गया। बारात विदा हुई, लेकिन लंबा रास्ता होने के कारण माँ ने लड़की से कहा कि रास्ते में तीज माता का व्रत आएगा, ये सत्तू और सींग डाल रही हूँ, रास्ते में निमड़ी माता की विधि पूर्वक पूजा करके कल्पना ससुर जी को दे देना। धूमधाम से बारात चली। रास्ते में तीज का दिन आया। ससुर जी ने बहू को खाने के लिए कहा तो बहू ने कहा, पिताजी आज तो मेरा कजली सातुड़ी तीज का व्रत है। आगे चलने पर रास्ते में बहू ने पालकी रुकवाई और कहा, मुझे तीज माता की पूजा करनी है। तब ससुर जी ने निमड़ी का पेड़ देखकर पालकी रुकवा दी और कहा, बहू पूजा कर लो। तब बहू ने कहा, नीमड़ी की डाली ला दो। तो ससुर जी बोले कि सभी बहुओं ने तो नीमड़ी की पूजा की, लेकिन बहू नहीं मानी, बोली मैं तो डाली का ही पूजन करूंगी। बहू के कहे अनुसार ससुर जी ने पूजन की तैयारी करवा दी। अब बहू नीमड़ी माता का पूजन करने लगी। नीमड़ी माता पीछे हट गई तो बहू हाथ जोड़कर विनती करने लगी कि हे नीमड़ी माता, आप मुझसे पीछे क्यों हटी, मुझसे क्या भूल हो गई। बहू की करुण पुकार सुनकर तीज माता ने कहा, तेरी सासू जी ने बोला था कि जब मेरे बेटा हो जाएगा तो सवा मन का सत्तू चढ़ाऊंगी, लेकिन सात बेटे हो जाने पर भी उसने सत्तू नहीं चढ़ाया। बहू बोली, माता हमारी भूल माफ करो, मैं आपको सत्तू चढ़ाऊंगी, मेरे छह जेठ जी को वापस लौटा दो और मुझे पूजन करने दो। तीज माता नववधु की भक्ति और श्रद्धा देखकर प्रसन्न हो गई। फिर बहू ने नीमड़ी माता का पूजन करके चंद्रमा को अर्घ दिया। उसके पति ने सत्तू पासा और ससुर जी को कल्पना दे दिया। बारात घर पहुंची। बहू के घर में प्रवेश करते ही उसके तो छहों जेठ प्रकट हो गए। सासू जी ने धूमधाम से सबका गृह प्रवेश किया। अब सासू जी मारे खुशी के बहू के पांव पकड़ने लगी। तब बहू ने कहा, सासू जी आप ये क्या कर रही हैं? आपने जो तीज माता के सत्तू बोला था उसको याद करो। सासू जी को याद आ गया। अगले साल भादो महीने में कजली तीज का व्रत आया। सवा मन का सत्तू बनाकर नीमड़ी माता को चढ़ाया। धूमधाम से विधिवत नीमड़ी माता का पूजन किया। अब उनका घर सुख समृद्धि से भर गया। हे नीमड़ी माता, जिस प्रकार सेठ के घर में आनंद हुए वैसे ही सबके घर में करना। सबको अखंड सुहाग देना, संतान को लंबी आयु देना। प्रेम से बोलो नीमड़ी माता की जय। अब सुनिए दूसरी कथा। एक बार एक साहूकार था जिसके सात बेटे थे। साहूकार का छोटा बेटा वेश्या के यहाँ जाया करता था। उसकी पत्नी अपनी जिठानियों के यहाँ काम करके अपना गुजारा करती थी। भादवे के महीने में कजली तीज का व्रत आया। सभी ने तीज माता का व्रत किया, सत्तू बनाया। छोटी बहू बहुत गरीब थी। उसकी सास ने एक छोटा लड्डू उसकी पूजा के लिए भी बना दिया। शाम को तीज माता निमड़ी माता का विधि पूर्वक पूजन करके कहानी सुनने के बाद सत्तू का पिंडा पासने लगी।
तभी उसका पति वेश्या के यहाँ से आया और बोला, दरवाजा खोल। उसने दरवाजा खोल दिया। उसका पति बैठा भी नहीं और उसी समय कहा कि मुझे अभी इसी समय वेश्या के यहाँ छोड़ कर आ। तब वह अपने पति को वेश्या के यहाँ छोड़ कर आई। ऐसा उसने छह बार किया और वह सातवीं बार भी वापस आया और बोला, चल मुझे वेश्या के यहाँ छोड़ कर आ, अब मैं वापस नहीं आऊंगा। सातवीं बार जब पति को छोड़कर वह वापस आने लगी तो रास्ते में एक बरसाती नदी मिली। जोर से बरसात आने लगी, तब वह एक पेड़ के नीचे बैठ गई। जब वह वहां से चलने लगी तो नदी में से आवाज आई, आवतरी जावतरी दोना खोल के पी, पीव प्यारी होए। उसने पीछे मुड़कर देखा तो दूध का दोना तैरता हुआ दिखा। उसने उस दोने से सात बार दूध पीकर उसके टुकड़े करके चारों दिशाओं में फेंक दिया। तीज माता की ऐसी कृपा हुई कि उसके पति को पत्नी की याद आ गई और वह वेश्या से बोला, मैं तो अपनी पत्नी के पास जाऊंगा। फिर वेश्या ने अपना सारा धन देकर उसे विदा कर दिया। पति अब सारा धन लेकर घर आ गया और आवाज लगाई, दरवाजा खोलो। उसकी पत्नी ने कहा, अब मैं दरवाजा नहीं खोलूंगी। तब उसने कहा, दरवाजा खोलो, अब मैं वापस कभी नहीं जाऊंगा, अपन दोनों मिलकर सत्तू पासेंगे। लेकिन उसकी पत्नी को अपने पति पर विश्वास नहीं हुआ। उसने कहा, पहले वचन दो कि वापस वेश्या के पास नहीं जाओगे। पति ने पत्नी को वचन दिया। तब कहीं जाकर पत्नी ने दरवाजा खोला तो देखा उसका पति गहनों, कपड़ों और धन के साथ खड़ा था। सब सामान उसने अपनी पत्नी को दे दिया। फिर दोनों ने प्रेम से सत्तू पासा। अगले दिन जब वह सुबह जेठानी के यहाँ काम करने नहीं गई तो बच्चों को बुलाने भेजा। बच्चों ने देखा कि काकी गहने नए कपड़े में सज संवर कर बैठी है और काका भी बैठे हुए हैं। तो बच्चों ने पूछा, चाची ये कहाँ से आया? तब उसने कहा, ये तो तीज माता की कृपा हुई है, अब मैं काम पर नहीं आऊंगी। बच्चों ने घर जाकर सारी बात बताई। सभी लोग अब बहुत प्रसन्न हुए। हे तीज माता, जैसे आप साहूकार के बेटे बहू पर प्रसन्न हुई, वैसे ही सब पर प्रसन्न होना, सबके दुख दूर करना। प्रेम से बोलिए तीज माता की जय। अब सुनिए तीज माता की एक और कथा। एक गांव में एक गरीब ब्राह्मण रहता था। भादो मास में कजली तीज का व्रत आया। उसकी पत्नी ने उससे कहा कि आज मेरा कजली तीज का व्रत है, मेरी तीज माता की पूजा करने के लिए सत्तू लाना। ब्राह्मण बहुत गरीब था, वह चिंतित हो गया और सोचने लगा, चोरी करूं या डाका डालूं, पर पूजा के लिए सत्तू तो लाना ही पड़ेगा। रात के समय वह ब्राह्मण घर से निकला और एक साहूकार की दुकान में घुस गया। ब्राह्मण ने चने की दाल, चीनी, घी लेकर सवा किलो वजन कर सत्तू बना लिया और जाने लगा। तभी दुकान का नौकर उठ गया और चोर चोर चिल्लाने लगा। उन्होंने ब्राह्मण को पकड़ लिया। साहूकार आया और उसके पूछने पर ब्राह्मण ने कहा, भाई मैं कोई चोर नहीं हूँ, मेरी पत्नी ने तीज माता का व्रत रखा है, इसलिए मैं सिर्फ सवा किलो सत्तू बनाकर ले जा रहा था।
ब्राह्मण की तलाशी लेने पर सत्तू के अलावा उसके पास कुछ नहीं मिला। उधर तब तक चंद्रमा निकल आया। उसकी पत्नी इंतजार कर रही थी। साहूकार ने ब्राह्मण की गरीबी और ईमानदारी से प्रसन्न होकर ब्राह्मण की पत्नी को धर्म बहन बना लिया। उसने पूजा की सामग्री, सत्तू, कपड़े और बहुत सारा धन देकर ब्राह्मण को विदा किया। हे teej माता, जिस प्रकार ब्राह्मण और उसकी पत्नी की आपने लाज रखी, वैसी कथा कहने, सुनने और हुंकारा भरने वाले सबकी रखना। अब सुनिए teej माता की अंतिम कथा। किसी गांव में एक जाट रहता था। उसने दो विवाह किए, दोनों के एक एक लड़की हुई। कुछ समय बाद जाट की पहली पत्नी मर गई। अब सौतेली माँ अपनी बेटी से तो कुछ काम नहीं करवाती थी, उससे बहुत प्रेम और स्नेह करती, लेकिन दूसरी बेटी से घर का सारा काम करवाती। दोनों लड़कियां समय होने पर बड़ी हो गई। एक दिन जाटनी ने जाट से कहा, मेरी बेटी के लिए पैसे वाला लड़का ढूंढना और दूसरी के लिए साधारण लड़का। जाट ने दोनों बेटियों का विवाह कर दिया। सौतेली बेटी मेहनती और समझदार थी। उसने अपनी समझदारी से सबका दिल जीत लिया। जाटनी की बेटी घर का काम भी नहीं जानती थी और अकड़ में भी रहती थी, इसलिए उसकी ससुराल वाले उससे बहुत दुखी हो गए। कुछ समय बाद जाट दोनों को लेने उनकी ससुराल गया। पहली लड़की के ससुराल वालों ने तो उसकी बहुत बढ़ाई की, परंतु दूसरी वाली के ससुराल वालों ने उससे बहुत शिकायतें की और कहा, अपनी बेटी को ले जाओ। जाट दोनों को लेकर अपने घर आ गया और सारी बातें जाटनी को बता दी। जाटनी घर का सारा काम अपनी लड़की से करवाने लगी। कुछ समय बाद भादो मास में सातुड़ी तीज का व्रत पड़ा। दोनों बहनें पूजा करने गई तो पहली लड़की ने कहा, हे निमड़ी माता, हे माता, तू मीठी है, जैसे मुझे भी मीठी रखना। दूसरी ने कहा, तू तो कड़वी है। माँ ने सुना और तुरंत समझ गई और लड़की को वापस पूजा करने भेजा। तब लड़की ने निमड़ी माता का पूजन करके कहा, हे निमड़ी माता, जैसे आप मीठी हैं वैसे ही मुझे भी रखना। अब की बार निमड़ी माता प्रसन्न हो गई और जब वह लड़की ससुराल गई तो ससुराल वाले उससे प्रसन्न रहने लगे। इसलिए निमड़ी माता की पूजा करके कड़वी ना कहकर मीठी कहना चाहिए और प्रेम से बोलना चाहिए, निमड़ी माता की जय। ये थी कजरी तीज के दिन सुनी जाने वाली कथाएं। अगर आप भी teej माता का आशीर्वाद चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में teej माता की जय जरूर लिखिएगा।